Hello everyone, welcome to MM Academy. मैं हूं shashank lakhera और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indus Valley Civilisation का सेट टू। तो हमने सेट वन देख लिया था, इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस जो हमने डिस्कस करे। मैंने आपको लोकेशन भी बता दी थी कि कौन सी जो सिविलाइजेशन है वो किस लोकेशन पे और किस नदी के किनारे है। आज जो है हम और जो क्वेश्चन है उनके बारे में बात करेंगे। तो हम जो है अपना वीडियो शुरू करते हैं। उसके पहले अगर आप नए हो तो आप MM Academy ऐप को जो है डाउनलोड कर सकते हो। आपको क्या करना है, MM Academy आपको डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइनअप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर जो है वो देख सकते हो। इसके बाद आपको क्या करना है, प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। दस वीडियोस जो हैं इस पूरी सीरीज के दस वीडियो यूट्यूब में आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद के जो वीडियोस हैं वो सब आप ऐप पे जो है अवेल कर सकते हो। तो जल्दी से जल्द जो है सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्रिप्शन ले लो और ये फुल फ्लेज कोर्स होगा जिसमें मैं पूरे तरीके से बहुत अच्छे से जो है पूरे कोर्स को कवर करूंगा और हम बहुत सारे क्वेश्चन जो है यहाँ पे कवर करने वाले हैं और उसके साथ साथ मैं आपको इन डिटेल भी जो है यहाँ पे प्रोवाइड करूंगा। उससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होंगी वो सब जो है मैं आपको यहाँ पे बताने की कोशिश करूंगा। उसके पहले आप जो है मुझको फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। अगर कोई भी डाउट आता है तो आप मुझको इन आईडीज पे जो है पूछ सकते हो। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, which of the following statement is not true about Indus Valley Civilization. Indus Valley Civilization जो सिंधु घाटी सभ्यता है उसके संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है। तो पहला है एक्यूरेट ड्रेनेज सिस्टम, दूसरा है trade commerce were in advance stage, third है they know about the iron. तो बेसिकली पहला है सटीक जल निकासी व्यवस्था, दूसरा व्यापार और वाणिज्य अग्रिम चरण में थे, वे लोहे के बारे में जानते हैं, जानते थे। तो बेसिकली यहाँ पे अगर आप देखो तो ये पूछ रहा है सही नहीं है, नॉट ट्रू। तो नॉट ट्रू कौन सा है, ओनली थ्री, क्योंकि अगर आप देखोगे तो उनको कॉपर के बारे में पता चला, ठीक है, गोल्ड के बारे में पता चला, सिल्वर के बारे में पता चला, लेकिन उनको आयरन के बारे में जानकारी जो है नहीं थी। तो ये जो है ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। कई बार यहाँ पे सिं-, अ, बिल्कुल एक वन लाइनर क्वेश्चन भी आ सकता है कि Indus Valley Civilisation पीपल जो है इनमें से किसके बारे में नहीं जानते थे। तो आयरन के बारे में जो है वो यहाँ पे नहीं जानते थे। सबसे पहले किस चीज़ के बारे में वो जानते थे, तो, तो कॉपर के बारे में जानते थे। फिर मैंने आपको बताया कि उनको जिंक वगैरह के बारे में पता चला तो उन्होंने ब्रोंज को डेवलप कर लिया, तो ब्रोंज बनना जो है यहाँ पे शुरू हो गया। उसके बाद इनको गोल्ड, सिल्वर इन सब के बारे में यहाँ पे पता चलने लगा था। Next, Indus Valley Civilization cover an expensive area of present South Asia. तो आपको पता है ये साउथ एशिया में आपको देखने को मिलेगी जो Indus Valley Civilisation है वो, ठीक है। जो सिंधु घाटी सभ्यता है वो वर्तमान में दक्षिण एशिया में जो है स्थित है, मतलब दक्षिण एशिया वाला जो एरिया है जिसमें इंडिया भी आता है, तो वहां जो है हमको देखने को मिलती है। तो अभी प्रेजेंट में अगर हम बात करें तो कौन-कौन से एरिया को जो है ये कवर करती है, मतलब अभी भी सभ्यताएं तो मतलब जो सिविलाइजेशन है वो है, ठीक है, ऐसा नहीं है। हड़प्पा सिविलाइजेशन आपको वहां पे देखने को मिलेगी, मतलब जो, अ, एक्सकेवेशन हुआ है, जो चीजें हैं वो आपको देखने को वहां पे मिलेंगी। तो ये कहाँ कहाँ है, तो ऑप्शन ए है कश्मीर, पंजाब, सिंध, दूसरा है पंजाब सिंध, तीसरा है पंजाब सिंध गंगा और यमुना डॉब और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पंजाब। तो देखो सी आंसर बिल्कुल सही है। पंजाब में आप देखोगे तो यहाँ पे पंजाब वाले एरिया में हमको देखने को मिल रही है, सिंध में भी यहाँ पे देखने को मिल रही है, सिंध वाला रीजन है, कराची वाला, ठीक है। उसके बाद गंगा यमुना दोआब, तो गंगा यमुना का दोआब यहाँ पे हमको देखने को मिलता है, तो यहाँ भी सिविलाइजेशन डेवलप होती है। उसके बाद ये नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पंजाब, तो ये यहाँ पे आता है नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पंजाब। तो इन सब जगहों पे जो है हमको Indus Valley Civilisation देखने को मिलती है। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पंजाब भी है, सिंध भी है, गंगा यमुना का दोआब भी है और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पंजाब भी है। तो सही आंसर क्या है? हाँ सर, पंजाब भी है, वहां पे हमको Indus Valley Civilisation देखने को मिली। ये पंजाब पाकिस्तान वाला पंजाब है जिसकी कैपिटल है लाहौर। एक पाकिस्तान, एक पंजाब जो है आपको भारत में यहाँ पे देखने को मिलेगा और वैसे एक पंजाब जो है आपको पाकिस्तान में देखने को मिलेगा जिसकी कैपिटल है लाहौर। और हमारा जो पंजाब है उसकी कैपिटल क्या है? तो वो है चंडीगढ़, ठीक है। तो ये आप जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो Shortugai is located in which country? तो शोर्तुगई एक बंगाली टाइप का नेम है थोड़ी सा, ठीक है। शोर्तुगई बंगाली जो लोग हैं वो इसी तरीके से यहाँ पे बोलते हैं। तो ये आपको किस देश में देखने को मिलेगा? तो ऑप्शन है इंडिया, पाकिस्तान, तिब्बत और अफगानिस्तान। तो शोर्तुगई जो है ये किस देश में किस देश में यहाँ पे स्थित है? तो ऑप्शन है भारत, पाकिस्तान, तिब्बत और अफगानिस्तान। तो इसका जो सही आंसर है वो है अफगानिस्तान। अब देखो शोर्तुगई जो है ये दरकात जो डिस्ट्रिक्ट है नॉर्दर्न अफगानिस्तान का, वहां ये हमको देखने को मिलता है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये एक समय जो है ट्रेडिंग कॉलोनी रहा है Indus Valley Civilisation की, मतलब सिंधु घाटी सभ्यता के समय ये एक व्यापारिक जो है केंद्र यहाँ पे रहा है, एक ट्रेडिंग कॉलोनी यहाँ पे रही है, जो किस नदी के किनारे है? तो ऑक्स जो ऑक्स जो रिवर है ना उसके किनारे हमको देखने को मिलती है और ये 2000 बीसी के अराउंड में जो है यहाँ पे डेवलप हुआ था। तो शोर्तुगई जो है ये हमको कहाँ देखने को मिलता है? तो अफगानिस्तान में जो है हमको ये देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें which of the following is correct statement regarding Indus Valley Civilization, तो Indus Valley Civilisation के संदर्भ में इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो यहाँ पे करेक्ट है? तो पहला, both Harappa and Mohenjodaro are located in bank of river Ravi. दूसरा स्टेटमेंट ये बोलता है कि both Chanhudaro and Kalibangan were located in within the boundaries of present day Rajasthan. मतलब चुहनदुदारो, चोनजुदारो और जो कालीबंगन है ये राजस्थान की बाउंड्री के पास जो है लोकेटेड हैं। पहला ऑप्शन ये बोलता है कि हड़प्पा और मोहनजोदारो जो है ये रावी नदी के तट पे स्थित है। तीसरा ये बोलता है लोथल जो साइट है वो नर्मदा नदी के किनारे है। ना यहाँ पे पूछ रहा है कि इनमें से सही कौन सा है, तो तीनों सही नहीं है। कैसे नहीं है? हड़प्पा आपको पता है रावी नदी के किनारे है और रावी का एक और एक और जो नाम है वो है इरावती। तो इरावती जो है रावी का यहाँ पे नाम है और हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है ये हमको पाकिस्तान में देखने को मिलता है। मोहनजोदारो भी पाकिस्तान में है, लेकिन ये रावी नदी के किनारे थोड़ी ना है, ये तो इंदस नदी के किनारे है। और इंदस कहाँ से निकलती है? तो इंदस जो है तिब्बत से निकलती है। कौन कौन सी नदी तिब्बत से निकलती है? तो इंदस निकलती है, सतलज निकलती है, गंगा निकलती है। इसके अलावा जो यांगसी, जिसको आप ब्रह्मपुत्र कहते हो, ये भी जो है वहीं से निकलती है। जब ये असम में एंटर होती है तब इसका नाम ब्रह्मपुत्र होता है, लेकिन जब ये वहां से निकलती है तो इसका नाम जो है यांगसी होता है और ये भी तिब्बत से ही निकलती है। तो इंदस, सतलज, गंगा और ये, अ, बेसिकली जो, अ, यांगसी रिवर है ये निकलती कहाँ से? तिब्बत से है। तो पहला ऑप्शन तो गलत होगा क्योंकि मोहनजोदारो जो है इंदस नदी के किनारे है। अब चन्हूदारो और कालीबंगन जो है ये राजस्थान की बाउंड्री पे है क्या? तो नहीं, ऐसा नहीं है। कालीबंगन तो है लेकिन चन्हूदारो जो है आपको कहाँ देखने को मिलेगा? तो चन्हूदारो जो है ये आपको पाकिस्तान में देखने को मिलेगा। तो ये भी ऑप्शन हो गया गलत, ठीक है, ए गलत बी गलत। अब लोथल साइड जो है ये नर्मदा नदी के किनारे है क्या? नहीं, ये ब-, भोगवा जो नदी है उसके किनारे है, ठीक है। तो लोथल साइड जो है आपको ये एक डॉकयार्ड था, ठीक है। तो ये तीनों ऑप्शन गलत हो गए, तो ऑप्शन हो जाएगा नन, मतलब इनमें से कोई भी नहीं है। नेक्स्ट अगर हम बात करें which correct, which statement is correct, तो इनमें से कौन सा कथन जो है वो सही है? Rigvedic Aryan used to coat of mail and helmets in warfare, whereas Indus Valley people did not leave any evidence. Next है Rigvedic Aryan has domesticated the horse, whereas there is no evidence of Indus Valley people having been aware of animal, और सी ऑप्शन है बोथ। तो यहाँ पे पूछ रहा है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट यहाँ पे ये बोलता है, अब मैं आपको हिंदी में बोल देता हूँ, ऋग्वैदिक जो आर्यंस रहे हैं वो यहाँ पे हेलमेट्स का यूज करते थे वॉरफेयर में और कोट पहनते थे, मतलब जो लड़ने जाते थे तो कोट यहाँ पे पहनते थे। इसके अलावा जो इंडस वैली पीपल हैं उन्होंने कोई भी ऐसा एविडेंस नहीं छोड़ा कि वो यहाँ पे हेलमेट्स वगैरह पहनते थे। दूसरा ऑप्शन, जो ऋग्वैदिक आर्यंस रहे हैं यहाँ पे ये हॉर्स का यूज करते थे, मतलब डोमेस्टिकेटेड, मतलब यहाँ से वहां जाने के लिए हॉर्सेस का यूज किया करते थे। लेकिन वहीं जो इंडस वैली पीपल हैं ये एनिमल के बारे में जो है अवेयर ही नहीं थे। तो इनमें से कौन सा जो है यहाँ पे सही है ये हमको बताना है। तो देखो सिंपल सी बात है, ये दोनों जो है बिल्कुल यहाँ पे सही है, दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि जी हाँ आर्यंस जो है यहाँ पे वॉरफेयर में यूज करते थे हेलमेट्स और कोट्स, लेकिन यहाँ पे जो इंडस वैली पीपल है वो इन सब चीज़ों का यहाँ पे कोई भी एविडेंस देखने को नहीं मिला है। लेकिन ऋग्वैदिक आर्यंस जो हैं यहाँ पे हॉर्स का यूज करते थे डोमेस्टिकेशन के लिए, मतलब यहाँ से वहां जाने के लिए, तो इंडस वैली पीपल जो है यहाँ पे कोई भी एनिमल के बारे में नहीं जानते, ठीक है, इतना अवेयर नहीं थे मतलब जो, अ, हॉर्स हैं उनके बारे में। तो दोनों जो है यहाँ पे सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, from which of the following places remains of wells have been found in houses belonging to the developed stage of Indus Valley Civilization. तो इनमें से कौन सी प्लेस से जो वेल्स के रिमेन्स हैं वो जो है पाए गए हैं और हाउसेस में जो है ये हमको देखने को मिले हैं जो डेवलप्ड स्टेज थी इंडस वैली सिविलाइजेशन की उसमें। तो सिंधु घाटी सभ्यता के विकसित चरण में, विकसित चरण के घरों में निम्नलिखित में से किस स्थान से कुओं के अवशेष मिले हैं, मतलब वेल्स जो है कुओं के अवशेष हमको मिले हैं। तो ऑप्शन है हड़प्पा, कालीबंगा, मोहनजोदाड़ो और लोथल। तो अगर आप देखोगे तो ये चीज हमको देखने को मिली है मोहनजोदाड़ो में। तो मोहनजोदाड़ो जो सिंध पाकिस्तान में है, ये बेस्ट एक्सकेवेटेड जो सेटलमेंट है सिविलाइजेशन का वो हमको देखने को मिलता है। इसके अलावा जो ग्रेट बाथ है, एक बहुत बड़ा बाथ जो है यहाँ पे देखने को मिला है, जो प्री हिस्टोरिक पीरियड का है। और जो एंशियंट टाउन है इसमें करीब 700 से ज़्यादा जो कुएं हैं वो हमको देखने को मिलते हैं। और बहुत सारे जो हाउसेस हैं मोहनजोदाड़ो में, उनमें जो है यहाँ पे एक प्राइवेट वेल भी हमको देखने को मिलता है। मतलब हर एक घर में एक प्राइवेट वेल रहा है। तो करीब 700 वेल जो है यहाँ पे पाए गए हैं। कहाँ पे? मोहनजोदाड़ो में। तो मोहनजोदाड़ो कहाँ है? ये पाकिस्तान में है, ठीक है। तो ये जो है पाकिस्तान में है। तो ये जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखना है और ये इंदस नदी के किनारे है। सो बेसिकली ये जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। और राखल दास बनर्जी जो है इन्होंने जो है इसकी यहाँ पे खोज, अ, करी हुई थी, ठीक है। So basically remember this. Next अगर हम बात करें तो which of the Harappan site is being surrounded by the flood, flood barriers in order to protect it with the aid of UNESCO fund. तो यूनेस्को ने यहाँ पे फंड जारी किया। तो यूनेस्को के कोष की सहायता से किस हड़प्पा स्थल को बचाने के लिए बाढ़ अवरोधों से घिरा हुआ है? तो यहाँ पे जो यूनेस्को ने जो है यहाँ पे पैसा खर्च किया है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा बाढ़ आती है, तो फ्लड बैरियर्स को जो यहाँ पे डेवलप किया गया कि इन जो मतलब हड़प्पन साइट है वो यहाँ पे जो है इसको कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे ना हो, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे फ्लड्स आते हैं। तो ऐसी कौन सी साइट है? तो भाई ये साइट जो है यहाँ पे कौन सी है? ये है मोहनजोदाड़ो। तो मोहनजोदाड़ो में ये हमको देखने को मिलेगी। तो यूनेस्को, यूनेस्को ने एक इंटरनेशनल कैंपेन जो है यहाँ पे लॉन्च किया। तो बटरेस, अ, बेसिकली जो मोहनजोदाड़ो है ये यहाँ पे बहुत सारे फ्लड्स हमको देखने को मिलते हैं। इसको 1997 में जो है कंप्लीट यहाँ पे किया गया। इसमें करीब 8 मिलियन डॉलर का जो इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ पे किया गया है। तो यूनेस्को के बारे में जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। और यूनेस्को का हेडक्वार्टर आपको कहाँ पे मिलेगा? तो यूनेस्को जो है इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा पेरिस में। पेरिस कैपिटल है फ्रांस की। फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रोन और इनकी पार्टी है एन मार्शे, ठीक है। इसके बाद अगर हम, अ, और भी बात करें यूनेस्को के बारे में, तो यूनेस्को में सबसे ज़्यादा साइट्स किसकी हैं? तो वो है इटली की। फिर किसकी हैं? तो फिर चाइना की है, ठीक है। तो यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है? यूनेस्को का हेडक्वार्टर है पेरिस में और इसके चीफ हैं ऑड्री अजोले, ठीक है। तो ऑड्री अजोले जो है इसके यहाँ पे चीफ है। नेक्स्ट अगर हम बात करें which of the following site is located in Pakistan, तो पाकिस्तान, पाकिस्तानी कैपिटल है इस्लामाबाद। कई लोग यहाँ पे ये सोचते हैं कराची कैपिटल है, तो कराची कैपिटल नहीं है, पाकिस्तानी कैपिटल है इस्लामाबाद। और यहाँ की जो इमरान खान यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है, और इनकी पार्टी का जो नाम है वो मुझे याद नहीं आ रहा, खैर जब याद आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन पे फोकस करते हैं, which of the following sites located in Pakistan. तो पाकिस्तान में कौन सी साइट जो है यहाँ पे लोकेटेड है? तो हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, च-, चन्हूदारो या सभी। तो जो सभी ये साइट है ना, ये जो है यहाँ पे आपको पाकिस्तान में देखने को मिलेंगी और ये सिर्फ तीन ही साइट है जो पाकिस्तान में है, हड़प्पा, मोहनजोदारो और चन्हूदारो। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना, अभी तो मैंने यहाँ पे क्वेश्चन में मेंशन किया है पाकिस्तान, लेकिन अगर मैं यहाँ पे इस क्वेश्चन को थोड़ा चेंज कर दूं, यहाँ पे पाकिस्तान की जगह मैं सिंध कर देता हूँ, सिंध प्रोविंस, ठीक है, पाकिस्तान का सिंध प्रोविंस। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन अगर दे दिया जाए which of the following sites located in Sindh, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा सिर्फ मोहनजोदाड़ो और चन्हूदाड़ो, ठीक है, ये ध्यान रखना। लेकिन वहीं अगर मैं फिर से यहाँ पे चेंज कर दूं, इस सिंध की जगह मैं पंजाब कर दूं तो मतलब पंजाब पाकिस्तान कर दूं, ठीक है, जो पाकिस्तान पंजाब में है उसके बारे में अगर हम बात करें तो, तो देखो सिंपल यहाँ पे क्या होगा, पंजाब में एक ही साइट है, वो कौन सी, हड़प्पा। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा, मतलब सही आंसर हो जाएगा हड़प्पा। लेकिन जब सिंध के बारे में बात होगी तो यहाँ पे मोहनजोदारो और जो चन्हूदारो है उसके बारे में जो है यहाँ पे दो, जो दोनों जो है यहाँ पे सही आंसर होंगे। तो तीनों ध्यान रखना, पाकिस्तान पूछा जाए तो क्या आंसर होगा, ये तीनों होंगे। जब सिंध पूछा जाएगा तो यहाँ पे सिर्फ दो आंसर होंगे, वो होगा मोहनजोदाड़ो और चन्हूदारो। वहीं अगर मैं सिर्फ आपसे पंजाब की बात करूं, पाकिस्तान का पंजाब, तो एक ही जो है यहाँ पे हमको वो साइट देखने को मिलेगी, वो है हड़प्पा, ठीक है। तो ये जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो, अ, हड़प्पा जो है किस नदी के किनारे है? रावी नदी के किनारे है। रावी का नाम है इरावती, ठीक है। और मोहनजोदाड़ो कहाँ पे है? तो ये इंदस नदी के किनारे है। So basically remember this. Next है which of the following sites located in Rajasthan. तो इनमें से कौन सी साइट जो है हमको राजस्थान में जो है देखने को मिलती है? तो ऑप्शन है मोहनजोदाड़ो, कालीबंगन, लोथल और बनावली। तो इनमें से कौन सा स्थल जो है राजस्थान में स्थित है? तो कालीबंगन जो है, जो बैंगल्स के लिए यहाँ पे फेमस है, वो जो है राजस्थान में लोकेटेड है। तो सही आंसर होगा कालीबंगा। ये जो साइट है ये लोकेटेड है राजस्थान में। कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? तो हनुमानगढ़ में है। और किस नदी के किनारे है? तो ये घग्गर नदी के किनारे है, ठीक है। तो ये घग्गर रिवर के किनारे जो है हमको देखने को यहाँ पे मिलता है। तो राजस्थान में जो है ये बेसिकली हमको देखने को मिलता है और ये जो है घग्गर नदी के यहाँ पे किनारे है। So basically remember this. Next अगर हम बात करें, a plug field was discovered at, तो एक प्लग फील्ड को जो है डिस्कवर्ड किया गया है, मतलब एक जुताई वाला खेत जो है यहाँ पे इसकी खोज की गई है। ये किस साइड से जो है यहाँ पे की गई है? नाउ देखो यहाँ पे दोनों एक चीज मैं आपको बता दूं, प्लग्ड खेत की बात हो रही है यहाँ पे, सिर्फ प्लग मतलब हल्की बात नहीं हो रही है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन में ध्यान रखना, अभी दिमाग में इस चीज़ को बैठा लो, इस चीज़ को मैं आगे जो है आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो यहाँ पे सिर्फ मैं प्लग फील्ड की बात कर रहा हूँ, एक जुताई वाले खेत की मैं बात कर रहा हूँ। तो लोथल आंसर होगा, कालीबंगन होगा, हड़प्पा होगा, मोहनजोदाड़ो होगा। तो जो खे-, एक जुताई वाला खेत है उसकी खोज जो है की गई है और ये हमको मिला है कालीबंगन से। तो कालीबंगन जो है ये बेसिकली एक प्लग फील्ड जो है जिसको डिस्कवर्ड किया गया है, जो हमको कालीबंगन जो है देखने को यहाँ पे मिलता है। सो बेसिकली रिमेंबर दिस. और जो, अ, बेसिकली कालीबंगन जो है ये मैंने आपको बताया, तो ये कहाँ है? राजस्थान में है, हनुमानगढ़ में, और ये घग्गर जो नदी है उसके तट पे स्थित है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें, a horn deity engraved on terracotta cake has been recovered from. So basically terracotta पर उकेरा गया एक सींग वाला देवता कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो ऑप्शन है बनावली, कालीबंगन, लोथल या, अ, सुरकोदता। तो हॉर्न डेटी जो है ये बेसिकली टेराकोटा को जो, अ, टेराकोटा केक, तो बेसिकली ये कालीबंगन से जो है हमको देखने को मिला है। तो कालीबंगन से जो है यहाँ पे इसको प्राप्त किया गया है। तो कालीबंगन जो है किस नदी के किनारे है? तो घग्गर नदी के किनारे है। बार बार रिवाइज करेंगे तो हमको जो है याद हो जाएगा। तो ये राजस्थान में है और हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में ये है। तो लोथल किस नदी के किनारे है? तो लोथल जो है भोगवा नदी के किनारे है, ठीक है। लोथल कहाँ है? गुजरात में है और ये जो है डॉकयार्ड यहाँ पे रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें which among the following cities known for water management, तो वाटर मैनेजमेंट के लिए इनमें से कौन सी सिटीज जो है वो जानी जाती है, मतलब प्रमुख सिटी कौन सी जो है, कौन सा शहर जो है यहाँ पे जल प्रबंधन के लिए जो है जाना जाता है। तो ऑप्शन है लोथल, मोहनजोदारो, हड़प्पा और धोलावीरा। तो धोलावीरा जो है ये बेसिकली वाटर मैनेजमेंट के लिए जो है यहाँ पे जानी जाती है। तो ये धोलावीरा जो है ये सही आंसर हो गया। धोलावीरा जो है कहाँ है? तो गुजरात में है और ये बेसिकली वाटर स्टोरिंग टैंक्स के लिए जो है यहाँ पे जानी जाती है। इसमें बहुत सारे जो वाटर स्टोरिंग टैंक्स हैं वो हमको देखने को मिलेंगे, स्टेप वेल्स हमको देखने को मिलेंगे। तो ये वाटर मैनेजमेंट सिस्टम के लिए यहाँ पे जो है जानी जाती है और इसका जो वाटर मैनेजमेंट सिस्टम है ये बहुत ही यूनिक है। धोलावीरा जो है ये इसमें करीब आपको फाइव बाथ्स जो है देखने को मिलेंगे। इसके अलावा जो साइज है ये बेसिकली जो है, अ, जो मोहनजोदाड़ो के जो ग्रेट बाथ हैं उनसे जो है यहाँ पे बड़ा है। तो हमको जो ग्रेट बाथ मोहनजोदाड़ो में देखने को मिले, यहाँ पे करीब सात सौ से ज़्यादा वेल्स हमको देखने को मिले। इसके अलावा जो ग्रेट बाथ है वो हमको देखने को मिलता है, उससे भी बड़ा जो ग्रेट बा-, ग्रेट बाथ है वो हमको धोलावीरा में देखने को यहाँ पे मिलता है, ठीक है। तो ये भी जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो बेसिकली मतलब सेम जैसे मोहनजोदाड़ो में महान स्नान घर हमको देखने को मिला, ग्रेट बाथ देखने को मिला, तो वैसे ही जो है धोलावीरा में यहाँ पे हमको देखने को मिले और यहाँ पे करीब पांच जो है यहाँ पे ग्रेट बाथ हमको देखने को मिले। और इनमें से एक जो है वो, अ, बेसिकली जो मोहनजोदाड़ो का जो ग्रेट बाथ है उससे हम जो है कंपैरिजन यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ा जो है ग्रेट बाथ आपको मोहनजोदाड़ो में ही देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है which Harappan city is divided into three parts. तो इनमें से कौन सी हड़प्पन सिटी है जिसको तीन पार्ट में डिवाइड करके रखा गया था? तो ये जो है बेसिकली धोलावीरा है और धोलावीरा जो है ये किस नदी के किनारे है? तो ये लूनी नदी के किनारे है, ठीक है। लोधा, धोलावीरा को लोथल से कंफ्यूज मत कर लेना, धोला जो है, अ, लोथल जो है ये भोगवा नदी के किनारे है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये गुजरात में है और ये धोलावीरा जो है ये भी यहाँ पे कच्छ डिस्ट्रिक्ट गुजरात में है। नाउ जो सिटी जो है इस ये जो है तीन पार्ट्स में यहाँ पे इसको डिवाइड करके रखा गया था। तो एक है सिटाडेल, एक है यहाँ पे मिडिल टाउन और एक है लोअर टाउन। तो एक सिटाडेल क्या होता है? दुर्ग होता है जिससे हम एंट्री करते हैं, ठीक है, गढ़ होता है। फिर एक मिडिल टाउन था और एक निचला जो है शहर हमको देखने को यहाँ पे मिलता है। तो ये ध्यान रखना धोलावीरा को जो है यहाँ पे तीन जो पार्ट्स हैं उसमें जो है यहाँ पे डिवाइड किया गया है। So basically Dholavira is the correct answer.
नेक्स्ट अगर हम बात करें from where the evidence of rock cut architecture were found, तो किधर से हमको एविडेंस मिलते हैं जहां पे रॉक कट आर्किटेक्चर जो है ये हमको देखने को मिलते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन में। तो रॉक कट जो आर्किटेक्चर है ये कालीबंगन, ढोलावीरा, कोट डिजी या अमरी हमको कहाँ से देखने को मिलते हैं? तो रॉक कट जो आर्किटेक्चर है वो हमको ढोलावीरा से देखने को मिलते हैं। और ढोलावीरा कहाँ है? तो ढोलावीरा जो है यहाँ पे कच्छ गुजरात में आपको देखने को मिलेगा। और ये किस नदी के किनारे है? तो ये लूनी नदी के किनारे है। और ढोलावीरा फेमस क्यों है? अभी हमने बात करी ढोलावीरा के बारे में, क्योंकि यहाँ पे हमको जो तीन पार्ट्स हैं सिटी के वो हमको दे-, देखने को मिलते हैं। तो पूरी सिटीज़ को, पूरे ढोलावीरा को जो है यहाँ पे तीन पार्ट में डिवाइड करके रखा गया है। तो बेसिकली रिमेंबर दिस। नेक्स्ट अगर हम बात करें which among the following sites terracotta of plug was found, तो यहाँ पे टेराकोटा का जो प्लग है, मतलब मिट्टी का जो बेसिकली टेराकोटा का जो प्लग है वो हमको यहाँ पे देखने को मिला है। तो किस स्थल से जो हल का टेराकोटा है वो पाया गया है? तो ऑप्शन है ढोलावीरा, बनावली, कालीबंगा, लोथल। तो धोलावीरा, बनावली, कालीबंगन, लोथल में से आपको बताना है कि यहाँ से कहाँ से मिला हुआ है। देखो एक चीज़ यहाँ पे कंफ्यूज मत हो जाना। पहली बात तो कालीबंगा से हमको क्या मिला था? तो कालीबंगा से हमको प्लग फील्ड मिली थी। मैंने अभी आपको बोला था ना, कंफ्यूज मत होना। जो एक खेती की जो है यहाँ पे एक, अ, जुताई, मतलब जुताई हुई खेती हमको मिली थी, ठीक है ना। लेकिन अगर हम खे-, हल की बात करें, मतलब प्लग की बात करें, तो वो हमको कहाँ से मिल रहा है? तो प्लग ऑफ टेराकोटा जो है ये हमको हड़प्पन साइड से मिला है, बनावली से, जो घग्गर हरियाणा में हमको देखने को मिलता है। तो ये घग्गर नदी के किनारे है बनावली, और ये हरियाणा जो है स्टेट हमको देखने को मिलता है। तो बनावली से हमको क्या मिला है? तो बनावली से हमको मिला है क्या? एक plug. So basically remember this. Next अगर हम बात करें which among the following place is not related to the Indus Valley Civilization, तो इनमें से कौन सी प्लेस जो है Indus Valley Civilisation से यहाँ पर रिलेटेड नहीं है? ऑप्शन है कालीबंगन, रोपड़, पाटलिपुत्र और लोथल। सो बेसिकली सही आंसर होगा पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र जो है इसका कोई लेना देना नहीं है Indus Valley Civilisation से। और देखो रोपड़ आंसर हो सकता है क्या, क्योंकि रोपड़ तो कहीं पे है नहीं। देखो रोपड़ नहीं हो सकता क्योंकि रोपड़ एसोसिएटेड है पंजाब से, और पंजाब में हमको बहुत सारी जो सिविलाइजेशंस हैं वो हमको देखने को मिली। <coughs> तो सॉरी, तो जो, अ, Indus Valley Civilisation है उसमें जो है हम ये बोल सकते हैं कि पाटलिपुत्र जो है ये कोई भी जो है यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता हमको देखने को नहीं मिली है। नेक्स्ट अगर हम बात करें a copper chariot of Indus Valley Civilization was found in which of the following place. तो कॉपर चैरियट मतलब तांबे का जो चैरियट है, तांबे का जो रथ है, ये निम्नलिखित में से किस स्थान पर पाया गया है? तो ऑप्शन है कुनाल, राखीगढ़ी, दयामाबाद और बनावली। तो ये आपको देखने को मिलेगा बनावली से, ये दयामाबाद से, ठीक है। तो सिंधु घाटी सभ्यता का एक तांबे का रथ जो है ये हमको कहाँ से मिला है? तो ये दयामाबाद से मिला है। और कॉपर चैरियट जो है ये हड़प्पन टाइम्स जो है डिस्कवर्ड किया गया था बेसिकली दयामाबाद से।
इसके अलावा जो राखी गढ़ी है ये लार्जेस्ट एक्सकेवेटेड हड़प्पन साइट है और ये बिगेस्ट सिविलाइजेशन है जो हमको हड़प्पन साइट्स में देखने को मिलती है। तो कॉपर चैरिएट जो है ये हमको कहाँ से मिला है? तो ये दयामाबाद से मिला है। और दयामाबाद कहाँ है? तो बेसिकली दयामाबाद हमें महाराष्ट्र में जो है आपको देखने को मिलेगा। और ये किस नदी के किनारे है? तो परावरा जो रिवर है उसके जो है ये किनारे आपको देखने को मिलेगा। तो बेसिकली दयामाबाद से जो है इसको यहाँ पे, अ, जो है पाई गई है, ये बेसिकली जो कॉपर का चैरिएट है वो। नेक्स्ट अगर हम बात करें Lothal, one of the Harappan site situated on the on the bank of river. तो लोथल जो है हड़प्पन साइट्स की बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, जो है साइट रही है। जितनी भी हड़प्पन साइट्स हैं उनमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमको देखने को मिलती है। और ये किस नदी के किनारे है? तो नर्मदा, माही, भोगवा और भीमा। तो ये जो है भोगवा नदी के किनारे है। लोथल जो है सदर्न मोस्ट सिटीज जो है आपको गुजरात में, वहां पे ये आपको देखने को मिलेगी। Indus Valley Civilisation है जो गुजरात में लोकेटेड है और ये भोगवा नदी के तट पे हमको देखने को मिलती है। तो भोगवा नदी के तट पे कौन है? लोथल जो है यहाँ पे है। लोथल जो है डॉकयार्ड भी रहा है। नेक्स्ट है an ivory scale in Harappan Harappan context was found in. तो हड़प्पा के संदर्भ में हाथी का दांत का पैमाना जो है ये पाया गया है। तो ये हमको कहाँ से मिला है? तो आइवरी स्केल जो है ये हमको लोथल से मिला है। तो आइवरी स्केल जो है हड़प्पन कंटेक्स्ट में ये हमको लोथल से जो है देखने को यहाँ पे मिला है। सो बेसिकली ये जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो ये था सेट टू, जिसमें जो है हमने और भी क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस किए हैं। अब जो है जो बेसिकली स्टेटमेंट वाले जो क्वेश्चन है उनको भी जो है मैं यहाँ पे डिस्कस करना शुरू करेंगे। धीरे धीरे करके जो है लेवल जो है मैं यहाँ पे रेज अप करूंगा। तो I hope कि आपको जो है वीडियो यहाँ पे पसंद आया होगा, और वीडियो जो पसंद आया है तो उसको लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करना। और इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।